दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि मैंने पीछे दो पिछला दो वीडियो बनाया, उसमें एक बनाया आधार कार्ड का जो रीप्रिंट होता है पीवीसी, उसको हम कैसे अप्लाई करते हैं वो। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो बहुत ही बढ़िया तरीका से मैंने बताया है कि उसको रीप्रिंट या फिर pvc aadhar card जो मोटा वाला होता है, पाइप वाला, उसको मंगाया कैसे। तो वो वीडियो अगर नहीं देखे तो वो वीडियो देख लीजिए। और एक वीडियो है जिसमें कि रिजेक्ट हो गया है, रिजेक्ट जिन लोगों का हो गया पेमेंट करने के बाद उनका पैसा कब आएगा, कितने दिन लगेंगे और क्यों रिजेक्ट हो गया, उसके बारे में मैंने बताया है। और ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि मेल कैसे करें, यानी कि जब मेरा रिजेक्ट हो गया, हमको पता है कि मेरा अकाउंट है रिजेक्ट हो गया, तो रिजेक्ट हो गया तो हम उसको मेल कैसे करें, आधार कार्ड जो ऑफिशियल वेबसाइट उसका या फिर Email Id कह लीजिए कुछ भी, उसको हम मेल कैसे करें कि भाई मेरा आधार कार्ड है वो रिजेक्ट हो गया, मैंने ये पैसा पेमेंट कर दिया, एक बार दो बार जितने बार आपने किया है वो सारा उसमें बताना है और कैसे क्या करना है मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि रिजेक्ट होने का दो कारण है अभी, कि एक तो आप, आप अगर पेमेंट नहीं करते हैं, अगर आपका पेमेंट नहीं होता है तो रिजेक्ट हो जाता है। और दूसरे दूसरी बात है कि अभी कोविड नाइन्टीन चल रही है, बहुत सारा ऑफिस जो है प्रिंटिंग का जो ऑफिस हो, हो वो सारा का सारा बंद है, अभी बहुत सारा जो काम है वो घर से किया जा रहा है, इसके वजह से प्रिंटिंग जो ऑफिस है वो ज़्यादातर ओपन नहीं है, इसकी वजह से बहुत सारा जो है रिजेक्ट हो जाता है। तो इस वीडियो में हम उस सबको छोड़ के हम कवर करने वाले हैं कि कैसे हम हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके बात करेंगे और उसके बाद हमको क्या Email Id पे सेंड करना है, क्या क्या दस्तावेज या फिर क्या क्या कह लीजिए क्या क्या चीज़ें उसमें लगेंगे सेंड करने में Email Id पर। तो मैं आपको Email Id भी बताऊंगा और उन्नीस सौ सैंतालीस एक नाइन सेवन और फोर सेवन पे कॉल करना है, उन्नीस सौ सैंतालीस पे कॉल कीजिएगा, आपको कस्टमर केयर से बात करना है, उनको बताना है कि आपके साथ क्या हुआ है। मैंने कॉल किया तो मैंने बताया कि सर मेरा आधार कार्ड है वो रिजेक्ट हो गया, मैंने दो बार पेमेंट कर दिया और फिर भी रिजेक्ट हो गया। तो उन्होंने मुझे एक Email Id बताया, उस पर हमको बोला है कि आप अपना इसमें सारा कुछ सेंड कर दीजिए और उसके बाद उधर से आपको रिप्लाई दिया जाएगा। तो उसी Email Id को हम खोलते हैं, ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि उसमें क्या लिखना है और क्या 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 चीज़ सेंड करना है। तो दोस्तों चलते मोबाइल के स्क्रीन पे।
तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ईमेल खोल लिया और उसके बाद कंपोज में हमको आना है। उसके बाद टू वाले में हमको Email Id डालनी है, जिनको हमें भेजना है उस Email Id को डालना है। तो उस Email Id को मैं बोल रहा हूँ और डिस्प्ले पे लिख आपको शो भी करा देता हूँ। आपको लिखना है टू में aadhaar dot card at the rate U I D A I dot net dot in, इस प्रकार से आपको लिखना है। उसके बाद आपको सब्जेक्ट में लिखना है my P V C card requested request rejected.
तो यहाँ पे सब कुछ फिल कलर करने के बाद आपको अपना नाम लिखना है, उसके बाद नेम के बाद मोबाइल नंबर उसके नीचे लिखना है और उसके बाद आपको यहाँ से ऊपर जो अगर आपको इसमें कोई दिक्कत है या फिर कोई आप अपना नाम सिर्फ और मोबाइल नंबर डालें और उसके बाद इसमें तीन फाइल को अटैच करें। सबसे पहला उस फाइल को अटैच करें जिसको जहाँ पे आपका रिजेक्ट बता रहा है आधार कार्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पर। उसके बाद आपको अपना जो पेमेंट किए उसका हिस्ट्री वाला को स्क्रीनशॉट कर लेना है, उसका यहाँ पे लगा देना है। और तीसरा वाले में आपका जो सक्सेस हुआ था आपको दिखाएगा, सक्सेस वाला जो स्क्रीनशॉट है उसको यहाँ पे तीन स्क्रीनशॉट को लगा देना है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और उसके बाद वहाँ से सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद तो सेंड करने के बाद आपको ईमेल सेंड उधर से किया जाएगा और ईमेल में क्या सेंड किया जाएगा यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन-कौन चीज़ को मैंने यहाँ पे सेंड किया है। सबसे पहले हम ऊपर लिखा हुआ है my PVC Aadhaar card PVC card request rejected. उसके बाद वहाँ पे मैंने अपना नाम डाला, मोबाइल नंबर डाल दिया जिस मोबाइल नंबर से मैंने ओटीपी गिराया था उस नंबर को, और नीचे मैंने तीन स्क्रीनशॉट लगाया है। उस तीनों स्क्रीनशॉट को मैं आप सबके साथ आपको दिखा देता हूँ एक एक करके, ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे ऊपर ये है, उसके बाद यहाँ पे ऑर्डर आधार कार्ड जो लगाए थे वो, उसके बाद पचास रुपये का मैंने जो पेड किया था वो तीनों को मैंने यहाँ पे एक साथ स्क्रीनशॉट, तीनों का स्क्रीनशॉट इसमें अटैच कर दिया हूँ। और उसके बाद यहाँ से मैंने इसको सेंड कर दिया हूँ aadhaar dot card at the rate U I D A I dot net dot in पे। तो दो देख सकते हैं अभी तक हमें कोई ईमेल की तरफ से जवाब नहीं मिला है। दोस्तों जैसे जवाब मिलता है मैं आप सबके लिए वीडियो ज़रूर लेके आऊँगा।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि उसमें कुछ ज़्यादा कुछ नहीं लिखनी है, बस आप अपना नाम, मोबाइल नंबर और जो जो चीज़ें आपको स्क्रीनशॉट रखे हैं वो सारा का सारा उसमें सेंड कर दीजिए। उसको अटैच करके, अटैच करने के बाद आप उसको सेंड कर दीजिएगा, आपको रिप्लाई आ जाएगा। मुझे जैसे ही रिप्लाई उधर से आता है मैं आप सबके साथ बताऊंगा, आपको बताऊंगा कि क्या उसमें रिप्लाई आया और कितने दिन में मेरा आधार कार्ड जो पीवीसी कार्ड है वो बन के आ जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अगर आप लोगों ने आधार कार्ड वाले दोनों वीडियो नहीं देखे तो जाके जरूर से जरूर देख लीजिए, बहुत ही काम की वीडियो है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।